उससे सटे शाही मस्जिद ईदगाह में लगे तीन स्पीकर हटा दिए। वहीं एक स्पीकर की आवाज मानक से कम धीमी आवाज में अजान के दिए लगाए हुआ है। शाही मस्जिद ईदगाह कमेटी के सचिव तनवीर अहमद का कहना है कि उन्होंने मुख्यमंत्री जी के निर्देश के अनुसार वहां लगे चार स्पीकर में से तीन स्पीकर तो हटा दिया है। वहीं एक स्पीकर निर्धारित मानकों में अभी कम आवाज अजान के लिए लगा हुआ है। उन्होंने कहा कि नमाज में कभी भी स्पीकर नहीं बजाए जाते हैं, सिर्फ अजान के लिए स्पीकर का प्रयोग होता है। उन्होंने कहा कि ध्वनि प्रदूषण नहीं होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के मानक के अनुरूप ही स्पीकर बजाने चाहिए।
है कि हमारी Mathura नगरी में हमारे हिंदू भाई, मुसलमान भाई सब लोग ही हर मौके पर, हर एक त्यौहार पर, जश्न पर पूरी कोशिश करते हैं कि कोई ऐसी बात ना हो जो एक दूसरे को बुरी लगे। सब ये कोशिश करते हैं कि हमारी नगरी में शांति बनी रहनी चाहिए। पिछले दिनों शहर से आ, कुछ दुखद सूचनाएं आ रही थी, लेकिन Mathura के लोगों ने, जन्मस्थान वालों ने, ईदगाह वालों ने पूरी कोशिश की कि कोई ऐसी बात ना हो जिससे कि हमारे भाइयों को किसी किस्म का कोई एतराज़ हो, और कोई एतराज़ वाली बात नहीं रही। आज हमारे मुसलमान भाइयों ने ईदगाह में रमज़ान के महीने में रोज़ा इफ्तार का इंतज़ाम किया था। इसके लिए भी प्रशासन की तरफ से पूरी सुव्यवस्था रखी गई और लोगों ने खुशी-खुशी रोज़ा इफ्तार किया, आनंद से सारा काम हुआ। कहीं कोई शोर शराबा न मस्जिद से न मंदिर से, कोई शोर शराबा नहीं, सुख शांति से सब काम हो गया।
प्रोफेसर साहब, अजान की आवाज़ कम हुई है।
अजान की आवाज़ मतलब वो शोर नहीं होना चाहिए, इतनी कम हो गई है, क्योंकि कोशिश ये रहती है कि जो अजान की आवाज़ है वो परिसर के अंदर ही अंदर रहे, शहर में दूर तक आवाज़ न जाए, क्योंकि जहाँ मस्जिदें हैं उन मस्जिदों में मैंने एक दो मस्जिदें देखी हैं, उन्होंने कोशिश ये की है कि जो अजान की आवाज़ है या नमाज के वक्त जो इमाम के मुंह से शब्द निकलते हैं वो परिसर में मस्जिद के अंदर ही अंदर दायरे में रहने चाहिए। मैंने ख़ुद शहर में ये देखा है एक दो जगह, जिससे कि हमारा कोई भाई ऐतराज़ न करे, किसी को बुरा न लगे। और फिर धर्म ही किस बात का रहा, अगर आपका धर्म दूसरे को बुरा लगा, आपका धर्म दूसरे को बुरा तो लगना ही नहीं चाहिए, उसको सुख शांति मिलनी चाहिए कि ये भी हमारे भाई हैं, ये भी हमारे भाई हैं, हम सब भाई भाई हैं और हम सब हिंदुस्तानी हैं। हम चाहते हैं कि हमारे देश में सुख शांति अमन चैन बना रहे।
चलिए,
धन्यवाद।
फिर भी क्योंकि हमारे यहाँ ईदगाह में अजान एक या सवा मिनट होती है, एहतियात के तौर पर पहले से भी जो सुप्रीम कोर्ट के मानक थे उसके अनुसार ही कम ध्वनि में बजाया जाता है, लेकिन फिर भी हमने दो तीन स्पीकर उतारा दिए हैं। एक स्पीकर मात्र परिसर के लिए, वो भी कम ध्वनि का, वो उसमें जैसे अंदर ही अंदर बजेगा।
कब से ये व्यवस्था लागू हुई?
परसों से कर दिया।